Good morning students. Today we will study about noun. Noun क्या होता है बच्चों? A noun is the name of a person, place, thing, quality और फीलिंग्स। और हिंदी में कहें तो हम इसे संज्ञा कहेंगे। संज्ञा क्या होती है? किसी का नाम। इसको हम नेमिंग वर्ड भी कहते हैं। तो बच्चों, इस संसार में हर किसी चीज़ का अपना एक नाम होता है और नाम को हम noun कहेंगे या फिर नेमिंग वर्ड कहेंगे। अब ये नाम किस किस का हो सकता है? पर्सन का हो सकता है, प्लेस का हो सकता है, थिंग का हो सकता है और क्वालिटी का हो सकता है और फीलिंग्स का हो सकता है। तो हिंदी में हम इसे बोलेंगे संज्ञा किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, गुण या भाव के नाम को कहते हैं। अब यहाँ पर पर्सन के रूप में नाम कौन सा होगा? जैसे राम होगा, मोहन होगा। और प्लेस के रूप में हम नाम किसको लेंगे? जैसे कोलकाता। और थिंग के लिए जैसे सन। और क्वालिटी जैसे गुडनेस। और फीलिंग के लिए जैसे लव। तो ये सब क्या है बच्चों? नाम है किसी ना किसी चीज के या व्यक्ति के या जगह के या फिर किसी भाव के। तो इनको हम क्या कहते हैं? noun कहते हैं। अब अगर noun को पहचानना हो तो कैसे पहचानेंगे? यहाँ पर कुछ वर्ड्स लिखे हुए हैं, इनमें से हम चूज करेंगे कि noun कौन सा है। तो यहाँ पर है Ram, his, book, Gita, with, good. तो इनमें से हमें अगर चूज करना हो noun को तो कैसे करेंगे? जैसे किसी का नाम, नाम को ही हम noun कहेंगे। तो राम क्या है? किसी चीज का नाम है, तो यहाँ पर राम क्या हुआ? noun हुआ। His, his बच्चों किसी का नाम नहीं है, क्योंकि यह किसी के नाम की जगह पे यूज किया जाता है। जैसे राम के लिए हम हिज लगा सकते हैं, जैसे राम हैज अ काउ। तो इसमें राम क्या है बच्चों? किसी का नाम है, किसी व्यक्ति का नाम है। और काउ, काउ भी क्या है? किसी एनिमल का नेम है। तो ये दोनों नेम है, तो इनको हम बोलेंगे noun. लेकिन हैज, हैज यहाँ पे क्या है? वर्ब है। और ए क्या है यहाँ पे? आर्टिकल है। तो सिर्फ यहाँ पर दो noun है, राम और काउ। और इसी तरह से हिज, जैसे हम कहें his cow has a tail, उसकी गाय के एक पूंछ है। तो यहाँ पर जो हिज काउ तो आया है बच्चों, ये क्या हुआ? noun हुआ। लेकिन जो हिज आया है ये किसके लिए आया है? राम के लिए आया है। तो जो नाम के लिए आए, नाम की जगह पर आए, उसको हम प्रोनाउन बोलते हैं। तो हिज यहाँ पर noun नहीं हो सकता है, तो यहाँ पर हिज noun नहीं है। फिर आता है हमारा बुक। बुक भी क्या है? किसी चीज का नाम है, तो ये क्या हुआ? noun हुआ।
फिर आता है गीता। गीता एक लड़की का नाम है तो ये भी नाम है, तो ये हमारा noun हुआ। फिर आता है विद, के साथ, ये हमारा केस है, ये हमारी प्रीपोजिशन है, ये हमारी प्रपोजिशन है, तो इसको हम noun नहीं कह सकते। फिर आता है हमारा गुड। गुड क्या है बच्चों? किसी का गुण बताता है, दोष बताता है। किसका बताता है? राम। जैसे हम कहें Ram is a good boy, तो यहाँ पर जो गुड वर्ड है बच्चों, ये क्या दर्शा रहा है? राम की विशेषता बता रहा है गुड जो है। तो विशेषता बताने वाले क्या होते हैं? एडजेक्टिव होते हैं, विशेषण होते हैं, तो इसको हम noun नहीं कह सकते। तो यहाँ पर जो गुड है ये किसी की विशेषता बता रहा है, तो ये noun नहीं है। तो यहाँ पर noun कौन हुआ? जो नाम है उन्हीं को हम noun बोलेंगे। तो राम हुआ, बुक हुआ, गीता हुआ, बस ये तीन इनमें से noun है बच्चों। तो I hope आपको noun का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। अब हम करेंगे टाइप्स ऑफ noun. अब पार्ट वन में हम कुछ टाइप्स करेंगे noun की, और वो है फर्स्ट है हमारा Proper Noun. अब Proper Noun किसे कहेंगे? A proper noun is the name of some particular person, place और थिंग। तो Proper Noun क्या होता है बच्चों? व्यक्तिवाचक संज्ञा होती है जो किसी विशेष व्यक्ति, स्थान या चीज का बोध कराती है। तो जो विशेष के लिए यूज होता है उसे हम Proper Noun कहते हैं। यह सबका नाम नहीं होता। तो जैसे नेम ऑफ पर्सन के रूप में हम क्या कह सकते हैं, जैसे अमन, श्याम, अभिषेक, तो ये हमारे क्या हुए? Proper Noun हुए, क्योंकि ये सबके नाम नहीं है या कॉमन नाम नहीं है, ये किसी विशेष व्यक्ति के नाम है, तो इनको हम Proper Noun कहेंगे। फिर आता है एग्जाम्पल के लिए name of place. Name of place में जैसे कोलकाता है, अमेरिका है, इंग्लैंड है, तो ये सारे क्या हैं? कॉमन तो क्या हो गए बच्चों, ये सिटी हैं, लेकिन ये क्या है? किसी विशेष शहर का नाम है, किसी विशेष सिटी का नाम है, तो इनको हम कोलकाता कहेंगे, या फिर अमेरिका है उसको अमेरिका कहेंगे, और इंग्लैंड है उसको इंग्लैंड कहेंगे। इसी तरह थिंग के एग्जाम्पल में हम ताजमहल लेते हैं या फिर सन को लेते हैं, तो ये क्या हो गए? किसी विशेष थिंग के नेम है, तो इनको हम बोलेंगे Proper Noun. नेक्स्ट आता है हमारा Common Noun. तो Common Noun किसे कहेंगे? A common noun is a name given in common to every person और thing of the same class और kind of group. Common name क्या होता है बच्चों? किसी चीज का जिस नाम से एक वर्ग या जाति के प्रत्येक व्यक्ति या वस्तु का बोध हो उसे हम Common Noun कहेंगे। शॉर्ट में कहेंगे, अगर जो सब जो किसी का कॉमन नाम हो, जो सब में, जो उनमें कॉमन हो, उसे हम Common Noun कहेंगे। जैसे यहाँ पे फॉर एग्जांपल लिया है boys, boys are going to the library. तो यहाँ पर बॉयज जो है बच्चों वो क्या है, आपका Common Noun है। अब लाइब्रेरी भी क्या है यहाँ पर, noun है, और ये भी कौन सा noun है, Common Noun है। अब कॉमन कैसे हुए, कैसे पता चला? जैसे राम है, श्याम है, गोलू है। अब राम, श्याम, गोलू ये लड़के खड़े हैं तो इनको हम कॉमन क्या कहेंगे, बॉयज कहेंगे। सभी कॉमन रूप से क्या है, बॉय हैं, लड़के हैं, लेकिन पर्टिकुलर क्या है, ये अपने अपने इनके अपने नाम है, राम है, श्याम है, गोलू है। तो जब हम राम और श्याम को अलग-अलग उनके नामों से जानेंगे तो वो क्या हुए, Proper Noun हुए। लेकिन जब Proper Noun को कुछ Proper Noun इकट्ठे हो जाते हैं और उनका इकट्ठा कॉमन नाम एक हो जाता है, तो जब उनको एक कॉमन नाम दे दिया जाता है तो उसको हम Common Noun कहेंगे। जैसे राम, श्याम और गोलू के लिए कॉमन नेम क्या हो गया, बॉयज हो गया। तो बॉयज हमारा क्या हुआ, Common Noun हुआ। इसी तरह लाइब्रेरी में, तो लाइब्रेरी क्या होता है, Common Noun होता है। क्यों होता है? क्योंकि लाइब्रेरीज के क्या है, अलग-अलग नाम होते हैं, जैसे स्वामी विवेकानंदा लाइब्रेरी या फिर जे एल नेहरू लाइब्रेरी। तो इस तरह से जो हमने अलग-अलग नाम लिए वो क्या हुए हमारे लाइब्रेरी के, वो प्रॉपर नेम है, जे एल नेहरू लाइब्रेरी या फिर स्वामी विवेकानंदा लाइब्रेरी, ये सारे प्रॉपर नेम हुए। लेकिन जब इन सब के लिए कॉमन नेम लिया जाता है लाइब्रेरी, तो अकेला लाइब्रेरी यहाँ पर Common Noun होगा। इसी तरह जैसे सिटी को लेते हैं, अब सिटी क्या है, Common Noun है। उम्मीद है बच्चों आपको Proper Noun और Common Noun में डिफरेंस समझ आ गया होगा। इसी तरह जैसे बर्ड्स लिव ऑन ट्रीज, तो बर्ड्स यहाँ पर क्या है, Common Noun है, क्योंकि बर्ड्स में कौन आते हैं, जैसे पीजन है, क्रो है, पैरट है। तो पीजन, क्रो, पैरट ये क्या हुए, Proper Noun हुए, और इन सब का कॉमन नेम क्या हो गया, बर्ड्स। तो ये हमारा बर्ड्स जो है ये हमारा Common Noun हुआ। अब नेक्स्ट आता है हमारा Collective Noun. Collective nouns are used to name a group of persons, places, animals और थिंग्स। जिस नाम से एक ही प्रकार की वस्तुओं या व्यक्तियों के समूह का बोध हो, ग्रुप का बोध हो, उसे हम Collective Noun कहेंगे। अब फॉर एग्जाम्पल हमने लिया है we saw a fleet of sheep yesterday.
तो यहाँ पर फ्लीट जो वर्ड है ये बच्चों हमारा Collective Noun है और जो शीप है हमारी उसके ग्रुप को हम बोलेंगे फ्लीट और फ्लीट हमारा Collective Noun हो जाता है। इसी तरह our team won the match, team हमारा क्या है? Collective Noun है। क्यों? क्योंकि टीम क्या है? प्लेयर्स का ग्रुप है, उसको हम बोलेंगे टीम, तो ग्रुप को हम बोलते हैं Collective Noun. और बच्चों एक और बात यहाँ पर ध्यान रखने योग्य है कि टीम जो है वो एक प्लेयर की भी हो सकती है और ज़्यादा प्लेयर्स की भी हो सकती है। जैसे क्रिकेट में इलेवन प्लेयर्स होते हैं और बैडमिंटन में जो है एक प्लेयर भी होता है और दो प्लेयर भी होते हैं। तो इस तरह से टीम जो वर्ड है उसमें एक प्लेयर भी हो सकता है और ज़्यादा प्लेयर भी हो सकते हैं। अब Collective Noun और Common Noun में क्या डिफरेंस है बच्चों? Collective Noun जो होते हैं वो कॉमन नहीं होते हैं, सिर्फ वो ग्रुप होते हैं। ग्रुप किसका होते हैं? अपने सदस्यों का ग्रुप। जैसे क्लास वर्ड है, अब क्लास किसको कहेंगे हम? जैसे स्टूडेंट्स को के ग्रुप को हम क्या कहेंगे? क्लास कहेंगे। लेकिन जब एक्टर्स दो से ज़्यादा हैं या एक से ज़्यादा है तो उसको हम एक्टर्स बोलते हैं, उनका कोई ग्रुप नेम नहीं होता है। अब एक्टर्स में बच्चों एक से ज़्यादा एक्टर तो हो सकते हैं, लेकिन उन्हें हम Collective Noun नहीं कहते हैं क्योंकि उनका एक ग्रुप नेम नहीं है। एक्टर क्या है यहाँ पर? Common Noun है। किन के लिए Common Noun है? जैसे अलग-अलग एक्टर हैं, शाहरुख खान है, सलमान खान है, उन सभी का अलग-अलग नाम है, लेकिन Proper Noun है वो। और Proper Noun को जब हम एक कॉमन नेम देते हैं तो वो क्या है हमारा? एक्टर है। तो एक्टर क्या है हमारा? Common Noun है, यह Collective Noun नहीं है। लेकिन जो क्लास है हमारा वह Collective Noun है, क्योंकि इसमें एक ग्रुप को डिनोट किया गया है। और ग्रुप किसका है यहाँ पर? स्टूडेंट्स का। इसी तरह और समझने के लिए यहाँ पर हम, अ, कुछ एग्जाम्पल लेते हैं। जैसे फ्लावर्स के ग्रुप को हम क्या कहेंगे? बंच कहते हैं। तो बंच क्या हो गया? फ्लावर्स का ग्रुप हो गया, तो ग्रुप को हम बंच बोलेंगे। इसी तरह आर्मी है या फिर फिश का जो ग्रुप है, फिश के ग्रुप को हम क्या बोलते हैं? स्कूल, स्कूल बोलते हैं। तो यहाँ पर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा बच्चों, जो कॉमन नेम है उसको हम Common Noun कहते हैं और जो ग्रुप नेम है उसको हम Collective Noun बोलते हैं। अब आता है नेक्स्ट हमारा फोर्थ, Material noun. Material noun refers to a material or substance from which things are made such as silver, iron, diamond etcetera. Material noun क्या होता है बच्चों? पदार्थवाचक संज्ञा या फिर द्रव्यवाचक संज्ञा। अब द्रव्यवाचक संज्ञा क्या होती है? ऐसे पदार्थ जो जमीन से निकाले जाते हैं या जिनसे किसी दूसरी वस्तु को बनाया जा सकता है, निर्मित किया जा सकता है, उन्हें हम Material Noun कहेंगे। For example, gold is a precious metal. Gold is a precious metal. Next है कॉटन ड्रेसेज आर कंफर्टेबल. तो यहाँ पर जो गोल्ड है ये हमारा Material Noun है, क्योंकि गोल्ड से क्या बनता है? जेवरात बनते हैं, तो गोल्ड क्या हुआ? हमारा Material Noun हुआ। इसी तरह कॉटन, कॉटन भी क्या है? Material Noun है और ये जमीन में पैदा की जाती है और कॉटन से चीज़ें निर्मित होती हैं जैसे कपड़ा। ठीक है बच्चों, तो ये हमारा Material Noun हो गया। अब Material Noun के लिए स्टार पॉइंट क्या है कि इनसे चीज़ों का निर्माण किया जाता है और दूसरा इनके आगे कोई आर्टिकल नहीं लगाया जा सकता। यहाँ पर ओमिशन, इनके आगे ओमिशन ऑफ आर्टिकल होता है, मतलब गोल्ड के आगे या फिर कॉटन के आगे ए, एन या दा का यूज नहीं होता है। इसी तरह Proper Noun का भी स्टार पॉइंट है हमारा कि Proper Noun का फर्स्ट लेटर कैपिटल होता है। जैसे अमन है बच्चों, तो अमन का हमने ए कैपिटल लिया है। सभी लेटर कैपिटल ना होकर जो फर्स्ट लेटर होगा वह कैपिटल होगा। जैसे श्याम है, श्याम का भी एस जो है कैपिटल है। ताजमहल, ताजमहल का टी जो है और एम अगर अलग-अलग लिखेंगे तो एम भी क्या होगा, फर्स्ट लेटर क्या होगा, कैपिटल होगा। इंग्लैंड, इंग्लैंड का ई जो है वो कैपिटल होगा। अमेरिका, अमेरिका का ए कैपिटल होगा। तो ये आपको समझ आ गया होगा कि Proper Noun का फर्स्ट लेटर हमेशा कैपिटल होता है, बड़ा होता है। अब नेक्स्ट है हमारा Abstract Noun. An abstract noun is usually or generally the name of quality, action or state considered apart from the object to which it belongs. जिस noun से गुण, दोष, दशा, भाव या कार्यविधि का बोध हो उसे हम भाववाचक संज्ञा कहते हैं। For example, Birbal was known for his wisdom. अब विजडम क्या है बच्चों? Abstract Noun है। क्यों है? अब विजडम दिखाई भी नहीं देता है और छुआ भी नहीं जा सकता है। तो Abstract Noun का स्टार पॉइंट क्या है कि इन्हें हम ना तो छू सकते हैं और ना ही हम इन्हें देख सकते हैं। We can't touch them and we can't see them.
तो यहाँ पर विजडम हमें ना दिखाई देती है और ना ही हम इनको देख सकते हैं। फिर हमें ये पता कैसे चलता है? पता कैसे चलता है बच्चों? हम इनको फील करते हैं। क्या करते हैं बच्चों? हम इनको फील करते हैं, महसूस करते हैं। जैसे लव भी हमारा Abstract Noun है, क्योंकि लव को भी हम फील करते हैं, टच नहीं कर सकते और देख भी नहीं सकते हैं। इसी तरह जैसे नेक्स्ट है हमारा example, laughter is the best medicine. अब लाफ्टर यहाँ पे हमारा क्या है? Abstract Noun है। क्यों है? क्योंकि लाफ्टर को हम सिर्फ फील कर पाते हैं, महसूस कर पाते हैं, टच भी नहीं कर पाते और हम उसको देख भी नहीं सकते हैं। तो लाफ्टर Abstract Noun हुआ। लेकिन यहाँ पर मेडिसिन भी क्या है बच्चों? Noun है और मेडिसिन को हम देख पाते हैं, महसूस कर पाते हैं। तो मेडिसिन यहाँ पर क्या है? Noun है, लेकिन यह एब्स्ट्रैक्ट ना होकर क्या noun है? Common Noun है। क्यों Common Noun है? क्योंकि मेडिसिन कई प्रकार की होती हैं, तो उनके अलग-अलग नाम होते हैं, जैसे पैरासीटामोल, एविल। तो ये जो पैरासीटामोल है, एविल है, ये क्या हुए? Proper Noun हुए, लेकिन इनका कॉमन नेम क्या हुआ? मेडिसिन हुआ। तो इस तरह से उम्मीद है आपको ये सब noun समझ आ गए होंगे। अब नेक्स्ट हम अच्छे से इनको कंसीडर करने के लिए एक्सरसाइज करते हैं। Select the noun from the following sentences and write their kinds. इन निम्नलिखित वाक्यों से हमें noun को चूज करना है और फिर उनकी टाइप बतानी है। तो फर्स्ट है हमारा his name is Ram. तो राम यहाँ पर बच्चों noun हुआ, किसी का नाम है तो ये noun है। अब टाइप क्या है इसकी? ये किसी विशेष व्यक्ति का नाम है, क्योंकि सभी को हम राम नहीं कह सकते या फिर राम कॉमन नहीं होता, सबका नाम कॉमन नहीं हो सकता। तो ये एक प्रॉपर पर्सन का नाम है और इसलिए हम इसको Proper Noun बोलेंगे। नेक्स्ट है second, I want to become a doctor. तो यहाँ पर डॉक्टर जो है ये आपका noun है, लेकिन ये कौन सा noun है बच्चों? ये आपका Common Noun है। Common Noun क्यों है? क्योंकि डॉक्टर जो है मिस्टर प्रसाद भी हो सकते हैं, मिस्टर शुक्ला भी हो सकते हैं और मिस्टर श्याम भी हो सकते हैं। तो जो मिस्टर श्याम है, मिस्टर प्रसाद है, ये हमारे Proper Noun हुए, लेकिन इन सब का कॉमन नेम क्या हुआ? डॉक्टर हुआ। तो ये आपका Common Noun है। नेक्स्ट है third, I was full of fear. अब यहाँ पर हमारा जो noun है वो है फियर। अब फियर कौन सा noun है बच्चों? फियर को हम ना तो देख पाते हैं ना ही हम टच कर सकते हैं, इसको सिर्फ हम फील कर पाते हैं। तो फील करने वाला noun हमारा कौन सा हुआ? Abstract Noun. फोर्थ है he comes from a huge family. अब फैमिली यहाँ पर हमारा noun है और फैमिली क्या हुआ? Common Noun है।
क्यों कॉमन है? क्योंकि जो एक परिवार में जो रहते हैं लोग या मेंबर, उन सबको कॉमन नाम हमने क्या दिया है?
एक स्टार पॉइंट और है बच्चों, कुछ नाउन ऐसे होते हैं जो Common noun भी होते हैं और Collective noun भी होते हैं और उनमें फैमिली भी एक ऐसा ही वर्ड है जो Common noun भी है और Collective noun भी है।
फैमिली दिया है, जिनका एक संबंध होता है परिवार में रहने वाले लोगों का, और उन सब का एक कॉमन नेम हम क्या दे सकते हैं? फैमिली। तो फैमिली हमारा Common Noun हुआ। अब नेक्स्ट है बच्चों fifth, this is Ram's book. अब यहाँ पर राम्स भी नाउन है और बुक भी नाउन है। अब बुक हमारा हुआ कॉमन नेम, क्योंकि बुक बच्चों गीता भी है, रामायणा भी है, गीतांजलि भी है, तो ये Proper Noun हुए गीता, रामायणा, गीतांजलि। लेकिन जो वर्ड बुक यूज हुआ ये इन सब के लिए कॉमन नेम है, तो इसलिए बुक को हम Common Noun कहते हैं। अब आता है हमारा राम्स। राम्स भी क्या है बच्चों? किसी का नाम है, और ये कौन सा नाउन है? हमारा पॉजेसिव नाउन है। अब इसके बारे में हमने पढ़ा नहीं है बच्चों, इसके लिए हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे कि पॉजेसिव नाउन क्या होता है। उम्मीद है आप सबको नाउन का चैप्टर समझ में आया होगा, और अब आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक और शेयर करना है। थैंक्स।